संसद के विशेष सत्र में महिला रिजर्वेशन बिल पास हुआ। महिला आरक्षण विधेयक पर ऐतिहासिक मोहर लगने के साथ ही संसद का विशेष सत्र भी खत्म हुआ। नहीं खत्म हुआ तो वो था महिला आरक्षण विधेयक पर विपक्ष की कमियां गिनाना। कोई इस बिल को खोखला कह रहा है तो कोई झुंझुना बता रहा है। अब इस पर राजनीति जोरों पर है। वहीं महिला आरक्षण विधेयक और यूपी में 2024 लोकसभा चुनाव की तैयारियां जोरों पर हैं। पक्ष विपक्ष लगातार बयानबाजियां कर रहा है। इन सबके बीच उत्तर प्रदेश की ग्राम विकास राज्य मंत्री विजय लक्ष्मी गौतम से बात की हमारे वरिष्ठ संवाददाता पंकज तिवारी ने। क्या कुछ कहा मंत्री ने, आइए आपको सुनाते हैं।
उत्तर प्रदेश की ग्राम विकास राज्य मंत्री विजयलक्ष्मी गौतम जी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। मैम, महिलाओं के लिए केंद्र सरकार ने बिल पास कराया है, इसको लेकर के विपक्ष लगातार टीका टिप्पणी कर रहा है। कांग्रेस की जो नेता हैं सुप्रिया श्रीनेत, उन्होंने कहा कि ये महज एक झुंझुना है क्योंकि इसमें तमाम ऐसे प्रावधान हैं जिसका सीधे सीधे अभी लाभ महिलाओं को नहीं मिल पाएगा।
भारतीय जनता पार्टी जब से इस देश का नेतृत्व कर रही है, अटल जी के समय में भी और आज भारतीय जनता पार्टी के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी 2014 से जब से आए हैं तब से देखा है आपने कि महिलाओं का किस तरह से विश्वास जगा था भारतीय जनता पार्टी पे, और गांव-गांव से झूम-झूम के हमारी बहनें निकल करके भारतीय जनता पार्टी को समर्थन कर रही थी, वोट कर रही थी। निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी के हमारे यशस्वी आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी महिलाओं के लिए, किसानों के लिए, युवाओं के लिए हर प्रकार की कल्याणकारी योजनाएँ बना करके सबको सशक्त और मजबूत करने की कोशिश की है। हमारी महिलाएँ देश की आधी आबादी हैं। जब तक किसी भी गाड़ी का दोनों पहिया समानांतर ना चले तब तक उस देश का उत्थान और विकास करना संभव नहीं है। और ये आरक्षण बिल बहुत समय से लागू था, का लागू होने वाला था, लेकर के लोग आए भी थे, लेकिन वो सिर्फ महज जो जिनकी आप बात कर रहे हैं, कांग्रेस पार्टी जो इस बात को कह रही है झुंझुना, वो खुद ही झुंझुना दिखा दिखा करके और पचहत्तर साल पैंसठ साल तक लगातार उसने राजनीति की, महिलाओं को छला, किसानों को छला, युवाओं को छला, सबके साथ उन्होंने धोखेबाजी की। आज इस देश के यशस्वी प्रधानमंत्री, मजबूत प्रधानमंत्री इस देश के इस आरक्षण बिल को लागू किया है और निश्चित रूप से इस बिल से हमारे देश की आधी आबादी सशक्त और मजबूत होगी। और मैं धन्यवाद देती हूँ आदरणीय प्रधानमंत्री जी को और देश के हमारी पूरी जनता, हमारी बहनें, हमारी माताएं, हमारे किसान, हमारे नौजवान सब समझ रहे हैं कि इनको बस लंबे समय तक शासन सत्ता की भूख जो है लगी हुई है, कैसे जो है फिर सत्ता मिल जाए और ये देश की जनता को छलें, महिलाओं को छलें, किसानों को ठगें, युवाओं को ठगें। अब ऐसा होने वाला नहीं है और जनता बिल्कुल हर तरह से जान चुकी है, जागरूक हो चुकी है और धन्यवाद दे रही है, बधाई दे रही है आदरणीय प्रधानमंत्री जी को।
मैम, टीम योगी लगातार विकास की बात कर रही है, आपके पास भी ग्राम विकास विभाग है, आ, क्या कुछ नई योजनाएं हैं गांव के विकास के लिए, क्या कुछ नया मॉडल लाया जा रहा है आपकी तरफ से?
आपने देखा है कि डबल इंजन की सरकार जब से बनी है और इस देश के उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी जब से बने हैं तब से उत्तर प्रदेश का विकास निरंतर हो रहा है। अब उत्तम प्रदेश बन चुका है, बीमारू राज्य से ऊपर उठ चुका है। जहाँ से मैं आती हूँ विभाग से, विभाग की बात है तो ग्राम विकास विभाग से तो लगातार गाँवों का उत्थान भी हो रहा है, विकास हो रहा है। अब तो लग रहा है कि केंद्र सरकार से या प्रदेश सरकार से कोई चीज़ चल के जा रही है तो गांव के अंतिम सीढ़ी, अंतिम पायदान पे काम हो रहा है। आज आप ग्राम पंचायत भवन देखेंगे, ग्राम सचिवालय के रूप में परिणत हो गया है। प्रधानमंत्री आवास हर गाँव में चालीस पचास सौ की संख्या में, नगरों में तो पाँच पाँच दस दस हज़ार की संख्या में इतना महिलाओं के, किसानों के, नौजवानों के, गरीबों के, शोषित दलित पीड़ितों को प्रधानमंत्री आवास से लाभ मिला है। और पेंशन योजना चाहे विधवा हो, चाहे निराश्रित हो या विकलांग हो, अब उनको मांगने की ज़रूरत नहीं। सत्ता के हमारे सभी मुख्यमंत्री से लेकर के डिप्टी सीएम हों, चाहे हमारे सहयोगी जितने मंत्री हैं, सभी जाकर के कल्याणकारी योजनाओं के बारे में कह रहे हैं। आज इंफ्रास्ट्रक्चर गांव में जाके देख लीजिए, नालियाँ देख लीजिए, साफ सफाई देख लीजिए, ग्राम विकास पूरी तरह से गाँव को सशक्त और मजबूत करने की ओर लगा हुआ है और स्मार्ट विलेज बनाने की तरफ बना है। जब तक देश का गांव सशक्त और मजबूत नहीं होगा, आत्मनिर्भर नहीं होगा, तब तक जो है देश का संपूर्ण विकास संभव नहीं है। और ये हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी, मुख्यमंत्री जी एकदम से जानते हैं कि गांव का विकास कैसे होगा। ग्राम विकास विभाग लगातार निरंतर काम कर रहा है। आज वन लगाने के दृष्टिकोण से आप देख लीजिए, आप धरती को हरा भरा करने के दृष्टिकोण से ग्राम विकास विभाग स्वयं हर गांव में अमृत वन लगा रहा है। तो लगातार दोनों डबल इंजन की सरकार गांव में रह रहे सभी लोगों का विकास कर रही है। आज अमृत सरोवर बन रहा है। तो गांव में तो पहले कुछ ये सारी चीज़ें दिखाई ही नहीं देती थी, बस गांव में गांव एकदम पिछड़ा दलित गांव, निरीह गांव बेकार दिखाई देता था। आज के डेट में डबल इंजन की सरकार लगातार गांव को सशक्त और मजबूत करने की तरफ आगे अपना कदम बढ़ाई है।
एक आखिरी सवाल, लोकसभा चुनाव आने वाले हैं, यूपी में 80 सीटें हैं। देखा जाए तो विपक्ष का जो गठबंधन है इंडिया, इसमें सीटों को लेकर अभी से लड़ाई शुरू हो चुकी है। समाजवादी पार्टी 80 सीट पे दावे ठोक रही है, तो वहीं कांग्रेस पार्टी की तरफ से भी कहा जाता है कि 80 सीटों पे उनकी तैयारी चल रही है। BJP क्या कुछ तैयारी कर रही है इन 80 सीटों के लिए?
BJP की तैयारी संपूर्ण है। BJP एक दिन काम नहीं करती है, हर दिन जनता के बीच रिपोर्ट कार्ड के साथ उपस्थित रहती है, अपने कल्याणकारी योजनाओं के साथ उपस्थित रहती है। उनके सारे मंत्री, विधायक, सांसद लगातार जमीन पे उतर के काम करते हैं। वो पहले ऐसा हुआ करता था कि जनता मंत्री और विधायक तो देखती ही नहीं थी, सांसद तो देखती ही नहीं थी। आज के डेट में हमारे भारतीय जनता पार्टी के दोनों सदन के नेता, चाहे वो सांसद हों, विधायक हों, मंत्री हों, सभी जमीन पर उपस्थित होकर के अपना रिपोर्ट कार्ड के साथ है। जनता उनके साथ है, महिलाएं हमारी बहनें उनके साथ हैं और हमारे उत्तर प्रदेश की अस्सी की अस्सी सीटें हम जीतने जा रहे हैं।
बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये थी विजय लक्ष्मी गौतम जी, जिनका कहना था कि जो महिला बिल आया है वो देश की महिलाओं के लिए तो बेहतर है ही, साथ ही साथ ग्राम विकास विभाग लगातार विकास कर रहा है और प्रदेश का अब हर गांव हाईटेक विलेज के नाम से जाना जाएगा। वीडियो जर्नलिस्ट हरिराम जी के साथ पंकज तिवारी, Aaj Ki Khabar, लखनऊ।